नमस्कार साथियों, cbvikal iTi गुरु में आप सभी का स्वागत है। iti cbt exam जुलाई 2023। दोस्तों iti cbt exam जुलाई 2023 में प्रस्तावित है, आप सभी को अच्छे से पता है। अगर आप अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं, आईटीआई की तैयारी नहीं कर पा रहे हैं, तो दोस्तों मैं कुछ पाँच तरीके आपको बताने वाला हूं। बस यही तरीका अपना लो, आप अच्छे नंबर से पास हो जाओगे। दोस्तों कुछ ऐसे पांच तरीके हैं जिसे मैं आपको टिप्स के रूप में बताने वाला हूं। अगर आप इसे फॉलो कर लेते हैं तो ये पांच तरीका आपको पास करवा देगा और अच्छे नंबर से दोस्तों पास करवा देगा। फेल होने का चांस बिल्कुल जीरो हो जाएगा। अगर आपके मन में कोई डर है, कोई शंका संदेह है, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिए। गारंटी हंड्रेड परसेंट की है कि आप अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। कुछ तरीके हैं, कुछ फार्मूले हैं जिसे आपको अपनाना है और आप अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। दोस्तों आपको अच्छे से पेपर पैटर्न के बारे में पता तो होगा ही, दे सकते हैं ट्रेड थ्योरी, जो भी आपका ट्रेड होगा, कोई भी ट्रेड हो, चाहे फिटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, टर्नर हो, मशीनिस्ट हो, कोपा हो, बिल्डर हो, ठीक है, उसमें जो है आपका ट्रेड थ्योरी का आपका एक सब्जेक्ट होता है, उसका पेपर होता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैं इंजीनियरिंग जितने सारे ट्रेड हैं उनके बारे में बता रहा हूँ। जो इंजीनियरिंग ट्रेड है, जैसे फिटर है, टर्नर है, मशीनिस्ट, इलेक्ट्रीशियन है, डीजल मैकेनिक है, इन सब के लिए। तो यहाँ पे जो ट्रेड थ्योरी का आपका पेपर होता है उसमें जो है ट्रेड थ्योरी से अड़तीस क्वेश्चन आएंगे और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से छः क्वेश्चन आएंगे, ईडी से यानी इंजीनियर ड्राइंग से छः क्वेश्चन आएंगे और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से पच्चीस क्वेश्चन आएंगे। अगर बात करें यहाँ पे तीन सब्जेक्ट है, तो तीन सब्जेक्ट एक में कंबाइंड रहेगा, ये तीनों सब्जेक्ट जो कि कुल मिला के देखा जाए तो ये पूरा पचास नंबर का क्वेश्चन होगा। एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, टोटल आपको सौ नंबर आपको मिलेंगे। यानी ये तीनों जो पेपर आपका यहाँ पे देख रहे हो, ये वाला तीनों पेपर, इससे कुल मिला के आपसे पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इस पचास क्वेश्चन में से आपका सौ नंबर का आएगा टोटल, ठीक है। अब देखिए बहुत लोगों के मन में शंका होता है कि अगर हम वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस में और ईडी में अगर फेल हो जाएं तो क्या हम पास हो जाएंगे? हाँ बिल्कुल, अगर आप इन दोनों में फेल हो जाते हैं, नंबर अगर अच्छा नहीं आता है, ट्रेड थ्योरी में अगर पूरा नंबर आप पा जाते हैं, ठीक है, मतलब पूरा नहीं, अगर अड़तीस में अड़तीस नहीं सही होता है, अगर आपने तीस सही कर दिया है तभी आप अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। अगर इसमें आप जो है अच्छा नंबर नहीं पाते हैं, ठीक है, तो उससे दिक्कत नहीं, आप फेल नहीं होंगे, क्योंकि तीनों सब्जेक्ट तीनों जो होते हैं एक साथ होगा, ये भी एक साथ होगा, लेकिन ये पच्चीस क्वेश्चन अलग से ये जो है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स का पूछा जाता है। ये पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, ये भी एक क्वेश्चन दो नंबर का, पचास नंबर आपको यहाँ से मिलने वाले हैं। तो दोस्तों टोटल जो मिला के कुल नंबर आपको मिलने वाला है, कुल मिला के देखा जाए पचहत्तर क्वेश्चन होंगे। अगर इसको जोड़ेंगे पचहत्तर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दो नंबर का, तो टोटल डेढ़ सौ नंबर आपको मिलेंगे। दो दो घंटा आपके पास टू आवर्स जो है आपको समय रहेगा, दो घंटे यानी आपको जो है पचहत्तर क्वेश्चन जो है एक सौ बीस मिनट में आपको करना है, ठीक है, एक सौ बीस मिनट में करना है। अब दोस्तों ये तो बात होगी पेपर पैटर्न की। अब मैं आपको जो पांच तरीका है वो आपको बता दे रहा हूँ, ये आपको जानना जरूरी था, इसीलिए आपको आगे दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए समझते हैं पांच तरीके कौन कौन से हैं।
दोस्तों थोड़ा प्यार से इस बात को थोड़ा समझने की कोशिश करिए। यहाँ पे देखिए जो भी आपका ट्रेड है, मैंने आपको बता दिया, जो भी आपका ट्रेड है, कोई भी ट्रेड हो, उस ट्रेड का अगर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज है, ठीक है, अगर आपका प्रैक्टिकल नॉलेज है तो समझ जाइए कि आपका 60 से 70 परसेंट, साठ से 70 परसेंट आपका जो है ट्रेड थ्योरी कंप्लीट है। अगर प्रैक्टिकल नॉलेज है तो आपका 60 से 70 परसेंट आपका जो है ट्रेड थ्योरी कंप्लीट है। आपको क्या करना है, इसमें से तीस परसेंट लगभग, अगर सत्तर मान लेते हैं तो तीस परसेंट जो है लगभग आपको थोड़ा सा थ्योरी पोर्शन पढ़ना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज है तो आप अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। थोड़ा सा आपको बेसिक पॉइंट ट्रेड जो है आपको थोड़ा सा बुक से पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए दोस्तों होता क्या है, जैसे मान लो आपका इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, ठीक है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है या फिटर ट्रेड है, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी ट्रेड हो, एग्जांपल लेते हैं। अगर आपका इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है तो आपको विद्युत संबंधी कार्य जो होते हैं, अगर उससे संबंधित कार्य अगर आपको थोड़ी जानकारी है कि कैसे कैसे हाउस वायरिंग होती है, कैसे मोटर बाइंडिंग की जाती है, ठीक है, तो आपको थोड़ा जो है जानकारी होगा तो आपका कहीं ना कहीं जो ट्रेड थ्योरी होगा, आप जब उसे पढ़ेंगे तो आपको आसानी से चीज़ें समझ में आएंगी। और जब समझ में आएगा तो आप कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल नॉलेज को जब उसको जोड़ोगे ट्रेड थ्योरी के साथ में तो आपको चीज़ें आसानी से समझ में आ जाएगा। इसके बाद जब क्वेश्चन पूछेगा तो आप उसमें भटकेंगे नहीं, भूलेंगे नहीं कि इसमें कौन सा हम टिक करें। जो भी क्वेश्चन दोस्तों रहेगा आपको अच्छे तरीके से दिखाई देगा और आप सही गलत का आसानी से पहचान कर सकेंगे। तो प्रैक्टिकल नॉलेज दोस्तों बहुत ज़रूरी है। जो लोग कॉलेज गए हैं, जिन्होंने प्रैक्टिकल किया है, उनको अच्छे से पता होगा। जो लोग कहीं पे अपना प्राइवेट अगर काम कर रहे होंगे, प्रैक्टिकल जो कर रहे होंगे, जैसे मान लो कि किसी मशीन को बनाना, फिटिंग करना, अगर उनकी जानकारी उनको होगी, या किसी जो है विद्युत संबंधी कार्य जानकारी होगी, तो कोई भी जानकारी अगर आपको है तो आप ट्रेड, आपके ट्रेड से संबंधित, तो आपका संबंध मान के चलिए कि जो है ट्रेड थ्योरी आपका पोर्शन लगभग कंप्लीट है। तो अगर ट्रेड थ्योरी कंप्लीट तो अड़तीस क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। तो अगर मान लीजिए इसमें से आप तीस क्वेश्चन सही कर लेते हैं तो साठ नंबर क्वेश्चन आप जो है यहीं से सही कर लेंगे। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको अच्छी खासी यहाँ पे नंबर इसमें मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे दूसरे नंबर का। यहाँ पे देखिए दूसरा पॉइंट ये है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपका सिलेबस क्या है। आपको ये पता होना चाहिए कि सिलेबस क्या है आपका, कितना हमें पढ़ना है और कौन-कौन से टॉपिक उसमें दिए गए हैं। तो दोस्तों सिलेबस आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि सिलेबस क्या है, क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके एग्जाम में आने वाला है और कितना पढ़ना है ये भी जानकारी होना चाहिए कि सिलेबस तो दिया है, पूरी किताब पढ़ना है या फिर उसमें कुछ टॉपिक पढ़ना है, तो कौन-कौन से टॉपिक है उस टॉपिक को पढ़ना है। तो दोस्तों आपको इतना पता होना चाहिए कि सिलेबस में क्या है और कौन-कौन से टॉपिक हमें पढ़ना है, कितना पढ़ना है, ये पूरी जानकारी आपको होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप जो है उसको कहीं ना कहीं नेट से उसको सर्च करिए और उसको सिलेबस को देखिए कि क्या-क्या सिलेबस आप में दिया गया है। अगर आप सिलेबस के अकॉर्डिंग काम करते हैं तो दोस्तों आपको कहीं ना कहीं आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी। देखिए एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करिए। अगर मान लीजिए आप ये मान लीजिए छत है, ठीक है, अगर आप, आपको इस छत पे चढ़ना है तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, सीढ़ी बनाना पड़ेगा, ठीक है। जब आप सीढ़ी बना लेंगे तो कहीं ना कहीं आप उस छत पे चढ़ जाएंगे। तो दोस्तों वही बात होती है, सीढ़ी जो है इस छत पे पहुंचाने के एक जरिया है, एक रास्ता है। ठीक उसी प्रकार से आपका जो पाठ्यक्रम है, जो जो सिलेबस है, ये आपको उस टारगेट तक, उस मंजिल तक पहुंचाने का एक जरिया है सिलेबस। बात समझ में आ रही है? तो जिस प्रकार से सीढ़ी का प्रयोग हम छत पे जाने के लिए कर रहे हैं और उसी प्रकार से हम सिलेबस को हम अपने जो जो हमारा टारगेट है, जो हम सी बी टी एग्जाम में पास होना चाहते हैं, उस सिलेबस को अकॉर्डिंग ही उस सी बी टी एग्जाम में पास हो सकते हैं। अगर सिलेबस ही नहीं पता रहेगा तो आप सी बी टी एग्जाम में कैसे पास हो पाएंगे, सीढ़ी ही नहीं रहेगा तो छत पे कैसे पहुंच पाएंगे। इस बात को दोस्तों समझने की कोशिश करिए। तो यहाँ पे बात वही है, तो आपको सिलेबस पहले जानना जरूरी है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अब इसके बाद दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है तीसरा पॉइंट। अभी दो पॉइंट और है तो उसको भी समझ लीजिए, दो पॉइंट और क्या है। तीसरा पॉइंट देखिए, पी वाई क्यू मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको इतना पता होना चाहिए कि आप पहली बार अगर एग्जाम देने जा रहे हैं, फर्स्ट बार एग्जाम देने जा रहे हैं, तो आपको इतना पता होना चाहिए कि पिछले सालों में किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं और कहां-कहां से टॉपिक से आते हैं। अब दोस्तों क्या होता है, इसमें तो सी बी टी एग्जाम होता है, ये तो ऑनलाइन पेपर होता है, इसमें पेपर मिलता नहीं है, तो कैसे पता करेंगे आप। दोस्तों क्या करिए कि मैंने बताया था भारत स्किल जो है, जो I T I वालों के लिए बनाया गया है, आप उस वेबसाइट पर जाइए, वहाँ से कुछ क्वेश्चन बैंक दिए गए हैं, कुछ क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिए गए हैं, उसको डाउनलोड करिए और वहाँ से उसको पढ़िए कि कुछ किस टाइप से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा, एक तरीका मिल जाएगा कि कैसे हम तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये शॉर्ट ट्रिक है कि अगर आप पीवाई क्वेश्चन जो है, आप जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, किस टाइप से सवाल बनते हैं। अगर आप इतना पता कर लेंगे तो आपको अच्छी खासी जो है वहाँ पे नंबर मिल जाएगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे चौथा चौथा दोस्तों पॉइंट क्या है, एमसीक्यू क्वेश्चन, इसको सॉल्व करिए, इसको प्रैक्टिस करिए। देखिए कोई आपके पास बुक है, कोई नोट्स है, तो वहाँ से जो आपको जो है बुक से नोट्स तैयार करना है और उसके बाद दोस्तों उसका सबसे बहुत बड़ा फ़ायदा है कि उसको जो है आप पढ़िए और उसको अभ्यास करिए। ये बहुत बड़ा जो है एक मंत्र समझ लीजिए कि आप एमसीक्यू क्वेश्चन जितना प्रैक्टिस कर लेंगे, जितना अभ्यास कर लेंगे, उतना आपके लिए रामबाण होगा, उतना आपका अच्छा नंबर और मिलता चला जाएगा। दोस्तों ये बहुत ही शानदार तरीका है कि आपके पास जो भी बुक है, जो भी नोट्स वगैरह है, जो भी कुछ भी आपके पास है, तो वहाँ से आप नोट्स तैयार करिए, उसको लिखने की कोशिश करिए और इसके बाद जो है अभ्यास करिए। देखिए आप रट्टा मारेंगे तो समझ नहीं आएगा, आप भूल जाएंगे। रट्टा मारने से आप एक हफ्ता जो है याद कर सकते हैं, ठीक है, दो हफ्ता याद कर सकते हैं, एक महीने याद नहीं कर सकते हैं। तो रट्टा मारने से अच्छा है आप समझ कर उसको पढ़िए और उसके बाद उसका नोट्स अगर तैयार कर लेते हैं तो आपको और फ़ायदा होगा, क्योंकि लिखते समय हमें कुछ चीज़ें याद होती हैं और जब उसका प्रैक्टिस कर लेंगे दो तीन बार तो अच्छी खासी आपके पास एक नॉलेज हो जाएगी। और जब आप नॉलेज लेकर एग्जाम हॉल में बैठेंगे तो दावा ठोक कराएंगे कि मेरा जो है डेढ़ सौ नंबर में से कम से कम मान के चलिए एक सौ चालीस नंबर तो आने वाला है। लेकिन तैयारी नहीं रहेगी तो आप कहेंगे भैया कि इसी प्रकार से पास हो जाएं, तो पास नहीं होना, अच्छे नंबर से पास होना है, अच्छे नंबर से। अब दोस्तों इसके बाद देखिए पाँचों पॉइंट, पांचवा पॉइंट थोड़ा मैंने यहाँ पे आपको डाला है मोटिवेशन के लिए। यहाँ पे देखिए आत्मविश्वास और समर्पण। दोस्तों अगर आप आईटीआई कर रहे हैं तो आप आईटीआई के प्रति समर्पित हो जाइए। कोई भी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो उसके प्रति आपको समर्पण देना पड़ेगा अपने आप को। जब तक समर्पण नहीं होंगे तो आपको कहीं कहीं उससे कामयाबी नहीं मिलने वाली है। अगर कोई किसी पास बीए है, बीएससी है, कुछ भी कोई भी डिग्री हो, जब तक उस डिग्री का कोई यूज ना हो जाए, कहीं उसकी जॉब ना लग जाए, चाहे गवर्नमेंट चाहे प्राइवेट में, तब तक जो है उसकी डिग्री व्यर्थ होती है। अगर आप आईटीआई कर रहे हैं तो आपके पास आईटीआई की डिग्री आ जाएगी तो आप क्या करेंगे? अगर रोज़गार नहीं मिलेगा तो आप कहेंगे आईटीआई बेकार है, लेकिन रोज़गार मिल जाएगा तो कहेंगे आईटीआई अच्छा है। तो आपको क्या करना है, उससे पहले आपको समर्पण देना होगा, समर्पित करना होगा अपने आप को। तो उसको समर्पण करेंगे तो आपके अंदर एक आत्मविश्वास बढ़ेगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा कि भाई मैं कुछ कर सकता हूँ, मैं कुछ बन सकता हूँ। तो आपको पहले समर्पण देना है, इसके बाद जब समर्पण देंगे तो आपके अंदर एक आत्मविश्वास जगेगा, भाई मैं कुछ कर सकता हूँ और अपने दम पर पास हो सकता हूँ। तो आपको दोस्तों पहले समर्पण करना होगा, इसके बाद आप अंधविश्वास बढ़ाइए कि मैं कुछ कर सकता हूँ और करेंगे, बहुत अच्छे नंबर से पास होएंगे। आप विश्वास करिए, आप अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों आपको कुछ तैयारी करनी होगी। तो कुछ पांच पॉइंट थे जिसको मैंने आपको बताया है, आई होप आपको समझ में आया होगा और आप दोस्तों इसको फॉलो करेंगे, कहीं कहीं आपका रिजल्ट बहुत अच्छा जाएगा। और आप इसको बस प्रैक्टिस करके देखिए, एक बार फॉलो करके देखिए, कहीं कहीं आपको बहुत अच्छा खासा दोस्तों नंबर आपका मिलने वाला है। चलिए आई होप कि आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.